नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel किसानों की पाठशाला में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिर्च की फ़सल के पीलापन को कैसे दूर करें, वो भी मात्र चार से पाँच दिनों के अंदर। तो किसान भाइयों, यदि आपकी मिर्च की फ़सल में पीलापन है, फ़सल कमज़ोर है, फ़सल में फल फूल कम मात्रा में बन रहे हैं तो इसके लिए आपको अपनी फ़सल में कौन सी खाद के साथ साथ कौन सी दवाओं का छिड़काव करना है, जिससे मिर्च के पीलापन दूर होने के साथ साथ फल फूल अच्छी मात्रा में आए और फल फूल ड्रॉप होने की जो समस्या है वो भी देखने को ना मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए किसान भाइयों, मिर्च की फ़सल में पानी की अधिकता के कारण भी पीलापन देखने को मिल सकता है। रस चूसक कीटों के रस चूसने से भी फ़सल में पीलापन आ सकता है। लेकिन अभी की हम बात करें किसान भाइयों तो पिछले दिनों लगातार हुई बारिश से जल भराव के कारण मिर्च की फ़सल में पीलापन देखने को मिल रहा है। तो आपको इसे कैसे दूर करना है, आइए समझते हैं। तो आपको किसान भाइयों लेना है पाँच किलोग्राम कैल्शियम नाइट्रेट, 500 ग्राम बोरान और इसके साथ आपको लेना है एक किलोग्राम सल्फ़र। इन तीनों को अच्छी तरह से मिलाकर आप प्रति एकड़ खेत में आपको बिखेर कर पौधों की जड़ों पर मिट्टी चढ़ा देनी है और अगले दिन आपको अपनी फ़सल की हल्की सिंचाई कर देनी है। तो ये तो था किसान भाइयों, आपको अपनी फ़सल में पीलापन दूर करने के लिए खाद के रूप में। अब हम बात करते हैं स्प्रे की। तो आप स्प्रे में 250 ग्राम ह्यूमिक एसिड या फिर 250 ml धनजाइम गोल्ड के साथ 100 ग्राम थाइमेथोक्सम 25 परसेंट को घोल बनाकर अपनी फ़सल पर छिड़काव कर दीजिए। किसान भाइयों, अगर आप इन खादों के साथ बताए गए स्प्रे को अपनी मिर्च की फ़सल पर करते हैं तो निश्चित ही आप चार से पाँच दिनों के अंदर ही आपकी फ़सल में जो पीलापन है, फल फूल कम मात्रा में बन रहे हैं या फल फूल ड्रॉप हो रहे हैं, इन सभी समस्याओं को आप चार से पाँच दिनों के अंदर ही कंट्रोल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें।